एक लड़का पहार पे लटकरा होता है उसका पिता उसे कहता है कि हिम्मत मतहारना की तबी उसका हाथ फिसल जाता है और वो पहार के बीच में गिल जाता है उसका पिता उसे देखने नीचे जाने लगता है कि उसके सातियों से समझाते हैं कि वो अब मर चुका है वो सब लोग उसकी समाद मना के वहाँ से चले जाते हैं एक दिन उस लड़के को अचानक होश आ जाता है वो अभी जिन्दा होता है वो पहाड से नीचे उतरना शुरू कर देता है और पहाड के बीच में जाके फ़स जाता है बारिश होनी शुरू हो जाती है वो वहाँ से नीचे गिर जाता है वो लड़का जिन्दा बच जाता है उसका पैट तूड जाता है वो अपना अलाज खूदी कर लेता है उसे जिन्दा रहने के लिए अजीवो ग्रीब चीजे खानी पड़ती है एक बेड़िये का जुन्द उस पे हमला कर देता है वो अपनी जान बचाने के लिए एक पेड़ पे चड़ जाता है पेड़ पे चड़ते वक्त वो एक बेड़िये को जखमी कर देता है सुबा होने पर वो लड़का उस बेड़िये को देखता है वो लड़का बेडिये को मारने लगता है कि तब ही उसे उसे उस पे तरसा जाता है वो उसे पीने के लिए पानी देता है दोनों बड़े अच्छे दोस्त बन जाते हैं और एक साथ रहने लगते हैं वैसे दोस्तों आपके पैट का नाम क्या है?